नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे कि मिड डे मील जो स्कीम है उसमें अंडों को शामिल करने को लेकर विवाद हो रहा है, कंट्रोवर्सी हो रही है, क्योंकि अभी हाल ही में कर्नाटका गवर्नमेंट ने कहा है कि अब वो मिड डे मील में अंडों को भी बच्चों को खिलाएगी, तो इसको लेकर काफी ज्यादा विवाद हो गया है। तो हम जानेंगे कि ये अंडों को लेकर इतना विवाद क्यों हो रहा है, ये मिड डे मील की शुरुआत कब हुई थी और इस स्कीम के द्वारा कितने बच्चों को कवर किया जा रहा है। बहुत सारी चीजें आपको जानने को मिलने वाली हैं इस वीडियो में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के बारे में बता देता हूं कि टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए, अभी हाल ही में जैसे कर्नाटक राज्य ने जो स्कूल में जो बच्चे हैं जो मिड डे मील के स्कीम के तहत वो अंडे उपलब्ध कराने की योजना को तैयार वो कर रही हैं। देखिए, मिड डे मील जो स्कीम है जहां पर गर्म पके हुए भोजन के माध्यम से जो स्कूल जाने वाले जो बच्चे हैं गवर्नमेंट में, ऐसा नहीं है कि आप सोचे कि प्राइवेट में, जो गवर्नमेंट में जो स्कूल गवर्नमेंट स्कूल में जो जाने वाले बच्चे हैं उनके पोषण स्तर को बढ़ाने के लिए एक वर्ल्ड में अपनी सबसे बड़ी पहलों में से एक है ये मिड डे meal scheme. तो बहुत इंपॉर्टेंट है, एक तरीके की सबसे बड़ी स्कीम्स में से इसी को कंसीडर किया जाता है। जो गवर्नमेंट स्कूल में जाने जा रहे बच्चे होते हैं क्लास एक से लेके क्लास एट तक इस ये जो मिड डे मील जो है वो स्कीम चलाई जाती है। और इसके तहत अगर आप देखें तो जो बच्चे को परोसा जाता है इसके अंदर हंड्रेड ग्राम जो प्री फॉर प्राइमरी क्लासेस के लिए होता है, जो यहाँ पर अगर बात करें चावल की तो हंड्रेड ग्राम है, वहीं अपर प्राइमरी क्लास की बात करें तो डेढ़ सौ ग्राम आ जाता है, पल्सेस ट्वेंटी ग्राम है, यहाँ पर थर्टी ग्राम है, या वेजिटेबल्स फिफ्टी ग्राम्स है, और वेजिटेबल यहाँ पर अपर प्राइमरी क्लास के लिए सेवेंटी फाइव ग्राम्स है, और जो ऑयल है और फैट है वो फाइव ग्राम है, और अपर क्लास के लिए यहाँ पर आ जाता है seven point five gram. Mid day meal के बारे में थोड़ा बहुत हम इतिहास के बारे में जान लेते हैं, इसकी शुरुआत कब हुई इसके बारे में हम जान लेते हैं। देखिए, ये दुनिया में अपनी तरह का सबसे बड़ा स्कूल फंडिंग प्रोग्राम है, जिसमें क्या होता है क्लास एक से लेके क्लास एट तक जो सरकारी स्कूल में जो इनरोलमेंट है बच्चे उनको शामिल किया गया है, प्राइवेट के लिए नहीं है। और इसका उद्देश्य वैसे ये था कि स्कूल के अंदर इनरोलमेंट बढ़ाना है, जो गवर्नमेंट है वहां पर बच्चे आए वहां पढ़ें, तो इस इनरोलमेंट को बढ़ाने के लिए इस स्कीम का यूज भी किया गया है। जो इसका नोडल मिनिस्ट्री है वो शिक्षा मंत्रालय है। और इसकी अगर बैकग्राउंड की बात करूं तो नाइनटीन ट्वेंटी फाइव में इसकी शुरुआत की गई थी मद्रास के नगर निगम में। अब यहाँ पर रीजन ये था जो वंचित बच्चे हैं, डिसएडवांटेज जो चिल्ड्रन हैं, उनको कवर करने के लिए, उनको लाभ पहुंचाने के लिए मिड डे मील की शुरुआत की गई थी। काफी बेहतर रहा। नाइनटीन नाइंटी फाइव में केंद्र सरकार ने क्लास वन से लेके क्लास फाइव तक इसको पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे चला के देखा, रिजल्ट काफी अच्छा मिला।
दो हज़ार सात अक्टूबर दो हज़ार सात तक आते आते midday meal scheme में क्लास एट तक को भी यहां पर शामिल कर लिया गया। आज की डेट में वर्तमान स्थिति में बात करूं तो दो हज़ार इक्कीस में इस कार्यक्रम का नाम चेंज कर दिया गया है। इसका नाम कर दिया गया है पी एम पोषण शक्ति निर्माण, या फिर कहूं पी एम पोषण कर दिया गया है। इसका कवरेज का पैमाना अगर अगर बात करूं कि कितनी चीज को ये स्केल ऑफ कवरेज कितना ये कवर करती है, तो इस स्कीम के तहत, इस योजना के तहत क्लास एक से लेके क्लास एट तक ग्यारह पॉइंट आठ जीरो करोड़ बच्चे शामिल किए गए हैं। और यहां पर काफी इंपॉर्टेंट चीज है, ये एक लीगल इंटाइटलमेंट कर दिया गया, यानी कि कानूनी अधिकार बना दिया गया है। ये केवल एक योजना नहीं रह गई है, बल्कि इसको राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम यानी N F S A, national food security act दो हज़ार तेरह के माध्यम से इससे बच्चों का एक कानूनी अधिकार बना दिया गया है। बहुत एक इंपॉर्टेंट बात है। और यहाँ अगर बात करें इस स्कीम को खर्चा कौन दे रहा है इस स्कीम के लिए, तो इस पे जो खर्चा आ रहा है हर बच्चे का, जो प्राइमरी लेवल की बात करें तो यहाँ पर आ रहा है चार रुपया नाइन्टी सेवन पैसा, यानी four point nine seven rupees प्रतिदिन खर्चा हो रहा है एक बच्चे पे, जो प्राथमिक प्राथमिक कक्षाएं हैं उन बच्चों की बात हो रही है। और जो अपर यानी उच्च प्राथमिक है वहां पर seven point four five rupees खर्च हो रहा है। और सरकार इसको पे कैसे करवा रही है, जो के जो राज्य हैं और जो केंद्र राज्य है वहां पर क्या हो रहा है, सिक्सटी रेशियो फोर्टी का यहाँ पर जो है अनुपात रखा गया है, जो केंद्र शासित प्रदेश है वहां पर भी। और जो पूर्वोत्तर राज्य है, पूर्वोत्तर राज्य जैसे जम्मू कश्मीर हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया, उत्तराखंड, वहां पर नाइन्टी रेशियो टेन रखा गया है, यानी नब्बे रुपया जो है वो गवर्नमेंट पे करेगी, दस रुपया जो है वो मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट पे करेगी और दस रुपया जो वो राज्य सरकार पे करेगी, या फिर जहां यूनियन टेरिटरी है, जो उत्तर राज्य उत्तर राज्य हो गए हमारे सामने, वो पे करेंगे। और जहां पर केंद्र शासित, जहां पर विधायिका नहीं है, विधानसभा नहीं है, वहां पर हंड्रेड परसेंट पे जो है वो गवर्नमेंट यानी सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा पे किया जाएगा। और अंडे को लेकर विवाद क्यों हो रहा है, जैसे अगर आप हमारे देश का अगर आप सिस्टम देखते हैं, यहाँ पर जैसा कल्चर है, धार्मिक यानी रिलीजियस अगर आप देखें बहुत ज्यादा जुड़े हुए हैं, तो कहीं ना कहीं एक रिलीजियस फैक्टर हमारे सामने निकल के आता है, एक कास्ट रिजिडिटी हमारे सामने निकल के आती है। और जो रीजनल डिफरेंस है हमारे देश के अंदर, कोई मानता है कि ठीक है अंडा खा लेना चाहिए, कोई नॉन वेज के अंदर इसको कंसीडर करता है, कोई वेजिटेरियन के अंदर इसको कंसीडर करता है। हालांकि काफी ज्यादा इसके ऊपर रिसर्च हुई है, जिन्होंने सरकारों ने खुद उस रिसर्च को करवाया है, बावजूद इसके काफी सारे जो स्कूल मेन्यू के अंदर अंडे को शामिल करने से वो अनिच्छुक है।
रिसर्च हो गई है, अध्ययन में बताया गया है कि काफी ज्यादा लाभ होगा अंडे से, लेकिन इसको शामिल नहीं किया गया है, अनिच्छुक जाहिर हो रहे हैं। ऑब्वियसली वहां पर आप देखेंगे तो एक रिलीजियस फैक्टर सबसे बड़ा सामने निकल के आता है। और मिड डे मील को लेकर काफी सारी चुनौतियां भी हैं, जैसे भ्रष्टाचार इसके अंदर बार बार आता है कि काफी सारा हमें देखने को मिलता है कि जो रोटी दी जाती है, जो चपाती दी जाती है, उसके साथ यहाँ पर सादे नमक को दी जाए, सादा नमक यानी नमक दे दी जाता है खाने के लिए, यहाँ सब्जी नहीं दी जाती, नमक के साथ खा लो। दूध जो दिया जाता है उसमें पानी मिला दिया जाता है, फूड पॉइजनिंग इसमें देखने को मिलता है हमारे सामने। और एक जो इसमें फैक्टर निकल के आता है वो है कास्ट बेस्ड एंड डिस्क्रिमिनेशन हमें इसमें देखने को मिलता है। जैसे कि भोजन जो है वो जाति व्यवस्था का एक केंद्र है, इसलिए काफी सारे स्कूल के अंदर जाति की स्थिति ऐसे है कि भाई जिसमें जिस कास्ट सिस्टम के आधार पर लाइन बना दी जाती है, ये कास्ट का ये ये बच्चा कोई कास्ट अलग है तो इसको अलग बैठाया जाएगा, दूसरी कास्ट का उसको अलग बिठा दिया जाता है। ये हमारे सामने देखने को भी मिलता है। और हमारे देश में अगर हम बात करें जो कुपोषण का खतरा अगर बात करते हैं तो एक आंकड़ा है हमारे सामने, नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे में इसने प्रोवाइड करवाया था। यहाँ पर बताया है कि भारत दुनिया के लगभग तीस प्रतिशत अविकसित बच्चे और जो पांच तथा पांच से वर्ष पांच वर्ष से कम उम्र के लगभग पचास प्रतिशत गंभीर रूप से कमजोर बच्चों का घर है। ये खुद हमारा डेटा हमें कहता है। और अगर ग्लोबल न्यूट्रिशन रिपोर्ट दो हज़ार इक्कीस की अगर बात करें जो हाल ही में रिलीज की गई है, उसके अंदर कहा गया है कि भारत में एनीमिया एनीमिया और चाइल्डहुड वेस्टिंग एक प्रॉब्लम काफी ज्यादा निकल के आ रही है। पंद्रह से लेकर उनचास यानी पंद्रह से लेकर उनचास वर्ष के आयु वर्ग से आधी से अधिक भारतीय महिलाएं एनीमिया से पीड़ित हैं, यानी उनको ब्लड यानी खून की बीमारी यहाँ पर हमें देखने को मिलती है। दूसरी बात, विश्व भुखमरी सूचकांक यानी कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स दो हज़ार इक्कीस शामिल किया गया। उसमें पहले भारत को दो हज़ार बीस के अंदर चौरानवे रैंक था, दो हज़ार इक्कीस में ये रैंक जो है वो एक कहेंगे कि बहुत खराब स्थिति में हम पहुंच गए हैं। एक सौ सोलह देशों में से हमें एक सौ एकवां रैंक मिला है, चौरानवे पे थे हम, और ज्यादा यानी कि खराब स्थिति में पहुंच गए हैं। क्या किया जाना चाहिए? फर्स्ट ऑफ ऑल तो हमें महिलाओं की और जो युवतियां हैं जो मां बनने से पहले काफी ज्यादा उनको शिक्षा देने की जरूरत है, उनको जागरूक करने की जरूरत है, क्योंकि हम देखने को मिलता है कि ये जो महिलाएं हैं, जो युवतियां हैं, जब वो माँ बनती है उनके पास शिक्षा नहीं होती तो वहां पर उनकी हेल्थ पे प्रभाव पड़ता है, बच्चे पे प्रभाव पड़ता है। तो हमें यह जानना होगी प्रारंभिक पहचान और उनकी देखभाल, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट आ जाता है। दूसरा ये स्वास्थ्य का समग्र दृष्टिकोण। देखिए यहाँ पर अगर आप देखते हैं तो बच्चों के अंदर आप देखते हैं उम्र काफी हो गई है लेकिन उनकी हाइट नहीं बढ़ी है, उसको स्टनिंग बोलते हैं, बौनापन आ जाता है। और हमारा यहाँ फोकस रहता है कि यहाँ बच्चे को अच्छे से अच्छा पोषण दिया जाए, उस पोषण के ऊपर हमारा ध्यान केंद्रित है। लेकिन काफी सारे विशेषज्ञों का कहना है कि आप बच्चे के ऊपर फोकस ना करके आप माँ के ऊपर फोकस करिए।
कि माँ बनने से पहले उसका न्यूट्रिशन अच्छा किया जाना चाहिए ताकि जो बच्चा पैदा हो वहां पर उसके अंदर वो कमी या बीमारी हमें देखने को ना मिले। दूसरी बात ये कि midday meal scheme के अंदर हमें सुधार की बहुत ज्यादा जरूरत है। जैसे कि यहाँ पर ये जो मिड डे मील भोजन है इसमें काफी सारे मेन्यू के अंदर चेंज किया जाना चाहिए। जैसे जैसे आपको पता है कि भारत में लड़कियां स्कूल के अंदर स्कूल स्तर पर अपनी जैसी पढ़ाई पूरी करती हैं उनकी शादी हो जाती है और कुछ वर्षों बाद वो संतान को जन्म दे देती है। तो इसलिए अगर स्कूल आधारित हस्तक्षेप होगा, इंटरफेरेंस होगा, तो काफी ज्यादा मदद देखने को मिलेगी। क्लियर? तो उम्मीद करता हूं कि ये midday meal scheme आप लोगों को समझ में आ गई होगी, इसका हिस्ट्री क्या रहा है और इसको लेकर अभी जो अंडे शामिल किए गए हैं उसको कंट्रोवर्सी में आ गए हैं। खैर ये अलग अलग मत हो सकते हैं अपने। आने वाले टाइम में देखते हैं कि इन सब चीजों को लेकर कैसे गवर्नमेंट रिएक्ट करती है। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें। फिर से बता देता हूँ, वीडियो की जो पीडीएफ है वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया मिलेगा टेलीग्राम का, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो शेयर कर सकते हैं, क्योंकि ये सब चीज़ें करने से मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। Thank you for watching this.